नमस्कार दोस्तों, मैं देवदत्त शर्मा Shri Vedanta Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। पिछले टॉपिक में आपका जो तरंग संबंधी शब्द थे उनको मैंने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। आज के टॉपिक में हम लोग थोड़ा सा तरंग से रिलेटेड कुछ और चीजें हैं जिनको आज हम डिस्कस करने वाले हैं, लाइक तरंग के प्रकार क्या होते हैं तो उनको आज हम देखेंगे। उसमें 3 marker के जो प्रश्न हैं वो किस तरह से बनेंगे वो सारी चीजें हम लोग यहाँ पर देखेंगे। चलिए देखिए, अगर आपको याद होगा तो लास्ट टाइम पर मैंने आपको बताया था कि तरंग क्या है। तो सिंपल सा आपको याद रखना है कि जब भी तरंग के बारे में बात की जाएगी तो तरंग आपको याद रखना है कि माध्यम के कणों में विक्षोभ के कारण जो कंपन होता है तो वहां ऊर्जा का प्रवाह एक स्थान से दूसरे स्थान तक होता है, जिसे हम लोग तरंग कहते हैं। तो ये चीज आपको याद रखना है। अब यहां पर आज हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं वो एक्चुअली में प्रकार के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। प्रकार के बारे में अगर आप देखेंगे तो यहां पर इसको दो प्रकार में डिवाइड किया जाता है। कौन-कौन से प्रकार होते हैं? तो यहां पर ये आपको याद रखना है कि पहला जो प्रकार होता है इसको बोला जाता है यांत्रिक तरंग। यांत्रिक तरंग, ठीक है। इसको इंग्लिश में हम लोग लिखेंगे that is mechanical wave, mechanical waves, okay. दूसरी जो तरंग होती है उसको बोला जाता है आपका अयांत्रिक तरंग। अयांत्रिक तरंग, इसको कहा जाता है आपका नॉन मैकेनिकल वेव्स, ठीक। जैसा कि नाम से ही आपको समझ आ रहा है यांत्रिक और अयांत्रिक, तो यहां पर आपको याद रखना है कि एक दूसरे के अपोजिट इनकी प्रकृति होगी। अब देखना, यांत्रिक का मतलब आपको याद रखना है बेतरंगे जिनको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, अर्थात बिना माध्यम के वो गमन नहीं कर सकते। माध्यम आपका ठोस होगा या द्रव होगा या गैस होगा, तीनों में से कोई भी आपका माध्यम होगा, ये तरंगे जो है वो प्रॉपर तरीके से आपकी एक स्थान से दूसरे स्थान तक गमन कर पाएंगी। ये चीज आपको याद रखना है। तो जब भी हम माध्यम की बात करेंगे और माध्यम की आवश्यकता की बात करेंगे तो वहां तरंगों का जो निर्माण होगा वो कौन सी होंगी आपकी यांत्रिक तरंगें। जबकि अयांत्रिक तरंगों के बारे में आपको याद रखना है कि बेतरंगे जिनको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम लोगों ने अभी लेटेस्ट में चंद्रयान 3 भेजा है। चंद्रयान 3 से जितना भी कम्युनिकेशन होगा, संचार होगा, वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के द्वारा होगा। और चंद्रमा से यहां तक आप देखेंगे तो कोई भी माध्यम नहीं है, वायुमंडल ऊपर अंतरिक्ष में उपस्थित नहीं है, तो इसका मतलब वे तरंगें आपकी निर्वात में भी गमन कर सकती हैं, अर्थात उनको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं है।
तो यहाँ पर ये तरंगे कौन सी कहलाएँगी? आपकी अयांत्रिक तरंगे कहलाएँगी। तो स्पष्ट जो विभाजन है वो विभाजन आपको याद रखना है कि यांत्रिक तरंगे बेतरंगे होती हैं जिनके गमन के लिए माध्यम आवश्यक होता है। ये चीज आपको याद रखना है कि इनके गमन के लिए माध्यम क्या होगा? माध्यम आवश्यक होगा। और वो माध्यम जो है वो कुछ भी हो सकता है। वो माध्यम आपका ठोस भी चलेगा, वो माध्यम आपका द्रव भी चलेगा, और वो माध्यम जो है वो आपका कौन सा चलेगा? गैस भी चलेगा। अर्थात ये तरंगे निर्वात में गमन नहीं कर सकती। दूसरे पॉइंट पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि अयांत्रिक तरंग। तो अयांत्रिक तरंग में आपको याद रखना है कि यहाँ पर माध्यम, माध्यम आवश्यक नहीं है। तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर जब हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पर याद रखना है कि माध्यम आवश्यक नहीं है, अर्थात निर्वात में भी गमन कर सकती हैं। तो इसका पॉइंट दूसरा आप क्या लिख सकते हैं कि भैया ये निर्वात में भी गमन कर सकती हैं, निर्वात में भी गमन कर सकते हैं। कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि सर ये निर्वात क्या होता है। निर्वात का मतलब आपको याद रखना है, इंग्लिश में इसको वैक्यूम कहा जाता है। अगर किसी स्थान से हवा को भी निकाल दिया जाए, गैसों के अणुओं को भी निकाल दिया जाए, तो वो स्थान जो है वो एक्चुअली में क्या क्रिएट कर देता है? वैक्यूम, या उस स्थान को हम लोग निर्वात के नाम से जानते हैं। ये चीज आपको याद रखना है। अब देखना यहाँ पर जैसे मैं आगे की तरफ बढ़ूँगा तो यहाँ पर ये जो यांत्रिक तरंग है इसके चलने के पैटर्न के आधार पर इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक पैटर्न को हम अनुप्रस्थ तरंग के नाम से जानते हैं। एक पैटर्न को किस नाम से जाना जाता है? आपका अनुप्रस्थ तरंग के नाम से जाना जाता है। इसे इंग्लिश में आप देखेंगे तो कौन सी वेव कहा जाता है? इसे इंग्लिश में हम लोग ट्रांसवर्स वेव के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? आपका ट्रांसवर्स वेव के नाम से जानते हैं। एक तरंग और होती है चलने के पैटर्न के आधार पर, उसे क्या बोला जाता है? तो उसे अनुदैर्ध्य तरंग कहा जाता है। क्या बोला जाता है? आपका अनुदैर्ध्य तरंग कहा जाता है। अगर इस आप देखेंगे इसको इंग्लिश में साहब हम लोग क्या बोलते हैं, तो इंग्लिश में इसको जो बोला जाता है वो आपका लॉन्गिट्यूडिनल वेव कहा जाता है। ये चीज आपको याद रखना है। इनको हम लोग डीपली डिस्क्राइब करेंगे। ये प्रश्न आपका बन सकता है थ्री मार्क्स में एक एक पॉइंट का। अयांत्रिक तरंग की हम लोग बात करेंगे तो इसके एग्जाम्पल में कौन सी तरंग आएगी, तो आपको सीधा सीधा याद रखना है कि जितनी भी आपकी विद्युत चुंबकीय तरंग है, ध्यान से सुनिएगा, कौन सी तरंग आपका? विद्युत चुंबकीय तरंग, जिनसे कम्युनिकेशन, वायरलेस कम्युनिकेशन अगर आप देखेंगे तो कौन सी तरंगों की सहायता से होता है? विद्युत चुंबकीय तरंगों की सहायता से। तो जितनी भी विद्युत चुंबकीय तरंग होती है सारी की सारी अगर आप देखेंगे तो क्या होंगी? अयांत्रिक तरंग होगी, अर्थात निर्वात में भी गमन कर सकती है। ये चीज आपको याद रखना है कि यहाँ पर स्पष्ट विभाजन आपका समझ आ रहा है। अब देखना दो तरंगों के बारे में यहाँ पर मैं एग्जांपल दे रहा हूँ जो कि आपको 3 मार्कर में लिखना पड़ेगा। हमारे सिलेबस में एक है प्रकाश और दूसरा है ध्वनि।
प्रकाश की अगर मैं बात करूँगा तो प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकती है, लेकिन ध्वनि निर्वात में गमन नहीं कर सकती है। अर्थात प्रकाश जो है वो कौन सी तरंग है, तो आपको याद रखना है प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। या अनुप्रस्थ मैं बाद में बताऊँगा कि इसको क्यों कहा जाता है, लेकिन अभी के हिसाब से आपको याद रखना है कि प्रकाश आपकी एक अयांत्रिक तरंग है। अनुप्रस्थ मैंने अभी बोला, अनुप्रस्थ का मैं बाद में डिस्क्राइब करूँगा कि क्यों है, उसके चलने के पैटर्न के आधार पर उसको अनुप्रस्थ कहा जाता है, लेकिन अभी आपको याद रखना है अयांत्रिक तरंग है। लेकिन अगर मैं ध्वनि की बात करूँगा तो ध्वनि कौन सी तरंग है, तो ध्वनि आपको याद रखना है कि यांत्रिक तरंग है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल भी आपको याद रखना है कि कौन सी तरंग है आपका, ध्वनि यांत्रिक तरंग है। जबकि अगर मैं प्रकाश की बात करूँगा तो प्रकाश कौन सी तरंग है, तो ये आपका अयांत्रिक तरंग है। तो यहाँ पर मेन मेन चीजें जो है मैंने आपको बता दी यांत्रिक और अयांत्रिक के बारे में। अब देखना आगे दो टॉपिक हैं आपका, एक है आपका अनुप्रस्थ और दूसरा है आपका अनुदैर्ध्य। इनको भी हम लोग समझ लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी आपका प्रश्न बनता है। ठीक, यहाँ पर आप देखेंगे तो एक जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है अनुप्रस्थ, ध्यान से समझिएगा इसको। अनुप्रस्थ या ट्रांसवर्स वेव की हम लोग बात करेंगे तो ये किस आधार पर डिस्क्राइब की जाती है, किस आधार पर इसको अनुप्रस्थ या अनुदैर्ध्य कहा जाता है। मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था रस्सी का, याद है आपको पिछले वाले वीडियो में। रस्सी की अगर मैं बात करूँगा, रस्सी को मैं पकड़ के ऊपर नीचे अगर मैंने किया तो यहाँ पर एक तरंग बनती है, वो तरंग कैसी होगी आपकी, वो तरंग नॉर्मली आपका इस प्रकार से होगी। अब ध्यान से देखिएगा, रस्सी के मॉलिक्यूल कहाँ हुए आपके, ऊपर और नीचे हुए, और तरंग जो संचरित हुई वो कहाँ हुई आपका, आगे की हुई। तो ये जो दिशाएँ आपकी हैं, ध्यान से देखना, इसको बोला जाएगा माध्यम के कणों का कंपन, माध्यम के कणों का कंपन। ठीक है, तो माध्यम के कणों के कंपनों की दिशा, और ये जो दिशा है ये कौन सी है, तो आपको याद रखना है तरंग संचरण, ठीक है, की दिशा। तो माध्यम के कंपनों की दिशा, कणों के कंपनों की दिशा और तरंग संचरण की दिशा अगर एक दूसरे के लंबवत होती, लंबवत का मतलब माध्यम कैसे कंपन कर रहे हैं, ऊपर और नीचे, और तरंग कहाँ जा रही है आपकी ऐसी। तो अगर माध्यम ऊपर और नीचे कंपन कर रहे हैं और तरंग अगर ऐसी जा रही है तो आपको याद रखना है कि उस तरंग को हम लोग किस नाम से जानते हैं, आपका अनुप्रस्थ तरंग के नाम से जानते हैं। तो अगर तीन नंबर में अनुप्रस्थ तरंग आपका आएगा तो सिंपल सा आपको वहाँ लिखना है कि माध्यम के कणों के कंपनों की दिशा और तरंग संचरण की दिशा एक दूसरे के लंबवत होती है, तो ऐसी तरंगों को हम लोग किस नाम से जानते हैं, आपका अनुप्रस्थ तरंगों के नाम से जानते हैं। ये चीज आपको याद रखना है। अनुदैर्ध्य तरंग के बारे में आपको क्या याद रखना है, तो अनुदैर्ध्य तरंग के बारे में आपको याद रखना है कि जनरली जब हम अनुदैर्ध्य तरंग की बात करते हैं, ध्यान से सुनना, लॉन्गिट्यूडिनल वेव की हम लोग बात करते हैं, तो यहाँ पर जैसे मान लो कि एक स्प्रिंग का मैंने एग्जांपल लिया, ये स्प्रिंग है, ठीक। अब मैंने क्या किया, मैंने इस स्प्रिंग को यहाँ से पकड़ा ऐसे दबाया और छोड़ दिया। जब मैंने पकड़ा, दबाया, तो इसके मॉलिक्यूल्स के जो कण हैं वो इस डायरेक्शन में आपके बने, और यहाँ पर आप देखेंगे कि इसको छोड़ने पर एक तरंग बनेगी जो किस दिशा में जाएगी, आपका इस दिशा में आपकी जाएगी। तो आपको याद रखना है कि जब भी अनुदैर्ध्य तरंग की बात की जाएगी तो माध्यम के कणों के कंपनों की दिशा और तरंग संचरण की दिशा एक ही होती है। तो ऐसी तरंगों को हम लोग किस नाम से जानते हैं, अनुदैर्ध्य तरंगों के नाम से जानते हैं। तो बेसिक सा डिफरेंस आपका यहाँ पर यह निकल कर आता है कि भैया अनुप्रस्थ तरंग आपकी ये है और अनुदैर्ध्य तरंग कौन सी है आपकी पर्टिकुलर ये है, ये आपको याद रखना है। अब देखना, अगर मैं अनुप्रस्थ तरंगों की बात करूँगा तो अनुप्रस्थ तरंगें जो बनती हैं वो गैसों में नहीं बनती हैं। वो कहां कहां बनती हैं, तो वो आपका ठोस में बनती हैं, ये चीज आपको याद रखना है। और द्रव में भी बनती हैं, लेकिन द्रव में आपको याद रखना है कि द्रव की ऊपरी सतह पर ही ये बनेगी। तो अगर द्रव की मैं बात करूँगा तो द्रव के ऊपरी सतहों पर बनेगी। क्या गैसों में बन सकती है कि नहीं? क्यों नहीं बन सकती? क्योंकि गैसों में प्रत्यास्था का गुण या बोल सकते हैं कि रिजिडिटी, कठोरता नहीं होती। ये चीज आपको याद रखना है। अनुदैर्ध्य तरंगों की अगर हम बात करेंगे तो क्या ये ठोस में बनती हैं? बिल्कुल बन सकती हैं। क्या ये द्रव में बन सकती हैं? बिल्कुल बन सकती हैं। क्या ये गैस में बन सकती हैं? तो बिल्कुल बन सकती हैं। ये चीज आपको याद रखना है। एक और पॉइंट आपको याद रखना है कि ये जो तरंगें होती हैं इसमें ये जो ऊपर उठा हुआ पॉइंट होता है, इस ऊपर उठे हुए पॉइंट को हम लोग बोलते हैं श्रृंग, और नीचे वाला जो पॉइंट होता है इसे हम लोग बोलते हैं गर्त। तो यहाँ पर जब भी ऊपर उठेगी वेव तो श्रृंग, नीचे गई तो गर्त। तो ये तरंगे हमेशा किस रूप में गमन करती हैं? तो आपको याद रखना है कि ये तरंगे श्रृंग और गर्त के रूप में गमन करती हैं। इन तरंगों की जब की बात हम लोग करेंगे तो जो हिस्सा दबा हुआ है उसको संपीड़न कहा जाएगा और जो हिस्सा खुला हुआ है उसको विरलन कहा जाएगा। तो अगर मैं प्रश्न करूँ कि ये तरंगें आपकी किस तरह से आगे बढ़ती हैं तो आपको याद रखना है कि ये तरंगें संपीड़न और विरलन के रूप में आगे की तरफ बढ़ती हैं। ये चीज आपको याद रखना है। तो एक संपीड़न और विरलन के रूप में आगे बढ़ेगी, कौन सी तरंग है? अनुदैर्ध्य तरंग है। एक जनरली श्रृंग और गर्त के रूप में आगे बढ़ेगी, कैसी तरंग है आपकी? अनुप्रस्थ तरंग है। और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं, ये ध्यान रखना कि अगर मान लो कि अगर एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स में आ गया तो तीन अंतर तो आपको पता चल ही गए। उदाहरण भी आप लिख सकते हैं कि उदाहरण मैं अनुप्रस्थ तरंग को अगर मैं बोलूं कि कौन सी तरंग है तो आपको याद रखना है कि चलने के आधार पर, ध्यान से सुनना क्योंकि कई बच्चे इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि यहाँ पर अनुप्रस्थ तरंग मैंने लिखा कि अयांत्रिक तरंग बोला, प्रकाश को अयांत्रिक तरंग बोला और प्रकाश को मैंने अनुप्रस्थ तरंग भी बोला। तो आपको याद रखना है, बच्चे बोलते हैं कि सर अगर आपने उसको अयांत्रिक बोल दिया तो अनुप्रस्थ क्यों बोल रहे हो? क्यों? अयांत्रिक का तो प्रकार है ही नहीं अनुप्रस्थ ना। अगर आप देखेंगे कि माध्यम की आवश्यकता के आधार पर यांत्रिक तरंग है, लेकिन माध्यम में वो कैसे चल रही है इस आधार पर उसका नाम अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य रखा गया है।
प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग होती है जिसमें विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और तरंग संचरण तीनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं। तो अगर विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और तरंग संचरण एक दूसरे के लंबवत हैं तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि उसे कौन सी तरंग कहा जाएगा, तो उसे हम लोग चलने के पैटर्न के आधार पर अनुप्रस्थ तरंग की कैटेगरी में डालते हैं। तो यहाँ पर अनुप्रस्थ तरंग का अगर आपसे एग्जाम्पल पूछा जाए कि कौन सा है, तो यहाँ पर एक प्रकाश तरंग भी अनुप्रस्थ तरंग का एक एग्जाम्पल होता है। जल के ऊपर जो तरंगें उत्पन्न होती हैं, भाई जल में आपने क्या किया, पत्थर मारा, और पत्थर मारने के कारण वहाँ पर क्या हुआ आपका, ऊपर नीचे जो तरंगें बन रही हैं वो कौन सी हैं, तो वो आपकी अनुप्रस्थ तरंगें हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि अनुदैर्ध्य तरंग का एग्जाम्पल क्या है, तो सिंपल सा आपको याद रखना है कि जैसे मैं बोल रहा हूं और सामने किसी को सुनाई दे रहा है, तो यहाँ पर ये जो मॉलिक्यूल है वो ऐसे आगे पीछे करते हुए अपनी एनर्जी को आगे ट्रांसफर कर रहे हैं, ऊपर नीचे नहीं हो रहे हैं, कहां हो रहे हैं, आगे पीछे। तो इस तरह का जो पैटर्न आपका बनता है ध्वनि तरंगों के अंदर वो कौन सा बनता है, तो वो आपको याद रखना है कि वो अनुदैर्ध्य तरंगों का बनता है। ये अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य के बीच में आपको क्या याद रखना है, डिफरेंसेस याद रखने हैं कि अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य के बीच के जो डिफरेंसेस हैं वो किस तरह से क्रिएट हो सकते हैं। अब देखना यहां पर अयांत्रिक तरंग में एक तरंग और है, या अयांत्रिक तरंग का ही एक प्रकार है जिसको हम लोग बोलते हैं विद्युत चुंबकीय तरंग। एक प्रश्न तीन नंबर का आपका पूछा जाता है, मैं उसको यहीं पर सॉल्व करा देता हूं। प्रकाश में एक तीन नंबर का प्रश्न बन सकता है। प्रकाश में आपसे तीन नंबर का एक प्रश्न बनेगा, क्या बनेगा? प्रकाश एक अयांत्रिक तरंग है, बिल्कुल सही है, हमको पता है। फिर वो बोलेगा प्रकाश एक अयांत्रिक अनुप्रस्थ तरंग है, बिल्कुल सही है। बोलेगा क्यों? ये प्रश्न जब आपका बनेगा तो आपका तीन नंबर में आंसर होना चाहिए प्रकाश एक अयांत्रिक तरंग है क्योंकि उसके गमन के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, वो निर्वात में भी गमन कर सकती है। लेकिन वो यांत्रिक तरंग, वो सॉरी अनुप्रस्थ तरंग है, क्यों? तो अनुप्रस्थ तरंग में आपको याद रखना है कि विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और तरंग संचरण तीनों एक दूसरे के क्या होते हैं, लंबवत होते हैं। ये चीज आपको याद रखना है, इसलिए उसे अनुप्रस्थ तरंग कहा जाता है। तीन में से तीन नंबर मिलेंगे अगर आप ये पॉइंट लिख कर आएंगे, क्योंकि यही उसका मेन पॉइंट है, ये चीज आपको याद रखना है। तो अगर मैं विद्युत चुंबकीय तरंगों की बात करूंगा तो विद्युत चुंबकीय तरंगों में सबसे पहले आपको याद रखना है कि यहां पर विद्युत चुंबकीय तरंग जो होती है, ध्यान से सुनिएगा, विद्युत चुंबकीय तरंग जो होती है तो आपकी ये दो चीजों से मिलकर बनी होती है। एक तो इनके अंदर विद्युत क्षेत्र होता है और आपको याद रखना है कि एक इनके अंदर क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र होता है। तो जब भी मैं विद्युत क्षेत्र की बात करूंगा या चुंबकीय क्षेत्र की बात करूंगा तो ये एक दूसरे में परिवर्तित होते हैं। यहां पर आपको याद रखना है कि जब भी विद्युत क्षेत्र की वैल्यू चेंज की जाएगी तो वो चुंबकीय क्षेत्र में बदल जाएगा, और जब भी चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू चेंज की जाएगी तो वो किसमें बदल जाएगा, आपका विद्युत क्षेत्र में बदल जाएगा।
तो परिवर्ती विद्युत क्षेत्र परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र परिवर्ती विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, जिससे तरंग जो बनेगी वो कौन सी बनेगी? आपकी विद्युत चुंबकीय तरंग बनेगी। ये चीज आपको याद रखना है। क्या प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है? बिल्कुल हाँ, प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग ही है। ठीक, ये चीज आपको याद रखना है। अब देखना यहां पर हम आगे की तरफ बढ़ेंगे तो यहां पर आपके कुछ 3 मार्कर आपके लिखे हुए हैं, ठीक, और ये 3 मार्कर उसी से रिलेटेड है जो चीजें मैंने आपको समझाई। 3 मार्कर में 3 पॉइंट्स होना चाहिए, 3 कॉन्क्रीट पॉइंट होना चाहिए जिससे नंबर आपको मिले। यहां पर 3 मार्कर में पहला प्रश्न आपका क्या लिखा हुआ है? अनुप्रस्थ तरंग। तो I think आपको समझ आया होगा कि अनुप्रस्थ तरंग क्या है। तो पहले तो आपको क्या लिखना है कि एक्चुअली में ये क्या है। तो अनुप्रस्थ तरंग के बारे में मैंने आपको एग्जांपल बताया था, क्या बताया था? अनुप्रस्थ तरंग मैंने आपको बताया था रस्सी वाला एग्जांपल। तो रस्सी वाले एग्जांपल मैंने क्या बताया था कि जो माध्यम के कण हैं अगर ऊपर नीचे हो रहे हैं और तरंग आगे जा रही है तो कौन सी तरंग है आपकी? अनुप्रस्थ तरंग है। इसको कैसे लिखेंगे? तो इसको लिखने का तरीका मैं आपको बता देता हूं कि माध्यम के कणों के कंपनों की दिशा। तो पहले तो इसकी डेफिनेशन ही आपको लिखनी है। क्या डेफिनेशन लिखेंगे? सिंपल सा डेफिनेशन लिखेंगे कि माध्यम के कणों के माध्यम के कणों के कंपनों की दिशा, ठीक है, और तरंग संचरण की दिशा की दिशा क्या होनी चाहिए? तो आपको याद रखना है कि परस्पर लंबवत। लंबवत का मतलब होता है कि एक दूसरे के साथ कितना कोण बना रहे हैं आपके 90 डिग्री। तो सिंपल सा आपने डेफिनेशन लिखा कि माध्यम के कणों के कंपनों की दिशा और तरंग संचरण की दिशा परस्पर लंबवत। कौन सी तरंग कहलाती है? अनुप्रस्थ तरंग कहलाती है। दूसरे पॉइंट में इसकी एक विशेषता आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे? दूसरे पॉइंट में आपको याद रखना है कि ठोसों, ठोसों और द्रवों की ऊपरी सतह पर उत्पन्न, ये आपको याद रखना है। ठीक, दूसरी विशेषता यहां पर एक पॉइंट और आपको याद रखना है कि श्रृंग और गर्त के रूप में गमन, श्रृंग और गर्त के रूप में गमन। और यहां पर आप उदाहरण लिख सकते हैं कि भाई कौन सी तरंग आपका अनुप्रस्थ तरंग की श्रेणी में आएगी, तो सिंपल सा यहां पर आप लिख सकते हैं प्रकाश तरंग।
कौन सी तरंग का आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं? प्रकाश का एग्जाम्पल लिख सकते हैं। इसके अलावा कौन सा एग्जाम्पल लिख सकते हैं? तो आपको याद रखना है कि जल में उत्पन्न तरंग। तो जल में उत्पन्न तरंग की अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि कौन सी तरंग है आपकी अनुप्रस्थ तरंग। कहाँ पर? ऊपर की सतह पर। अंदर की सतह पर अगर या अंदर अगर आंतरिक जगह पर अगर आपकी पर्टिकुलर जो तरंग उत्पन्न हो रही है वो कौन सी होगी? तो वो आपकी अनुदैर्ध्य तरंग की श्रेणी में आती है। ये चीज आपको याद रखना है। तो यहाँ पर अनुप्रस्थ तरंग में अगर लिखने को आएगा तो सबसे पहले उसकी डेफिनेशन आपको लिखना है, फिर उसकी एक कोई विशेषता लिखना है, सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। फिर एक हाथ पॉइंट और लिखकर साथ लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, उदाहरण के साथ कंक्लूड करेंगे। कोई भी तरंग आती है तो उसका एग्जाम्पल लिखना लास्ट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। चलिए, तो ये आपका अनुप्रस्थ तरंग हो गया। अनुप्रस्थ तरंग से जब हम आगे की ओर जाते हैं तो कौन सी तरंग है आपका, जैसे तीन नंबर में लिखने के लिए आ गया यांत्रिक तरंग। तो यांत्रिक तरंग मैंने बताया था ना आपको कैसी तरंगें हैं। तो यांत्रिक तरंग के बारे में आपको याद रखना है, बेतरंगें जिनके गमन के लिए माध्यम की आवश्यक। बेतरंगें, बेतरंगें जिनके लिए माध्यम, जिनके लिए माध्यम क्या होना चाहिए, आवश्यक। तो बेतरंगे जिनके लिए माध्यम आवश्यक होता है, बस खत्म। आपको ये कुछ नहीं लिखना है कि यांत्रिक तरंगें कहलाती हैं, उसमें आपके लाइंस चली जाएँगी, सिंपल सा, बेतरंगे जिनके लिए माध्यम आवश्यक होता है, ये चीज आपको याद रखना है। दूसरी चीज आपको याद रखना है कि ये तरंगें माध्यम के गुणों पर निर्भर करती हैं, माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करती हैं। तो आप लिख सकते हैं माध्यम की प्रकृति, कौन-कौन सी प्रकृति होती है, तो आपको याद रखना है जड़त्व, घनत्व, प्रत्यास्थता। प्रत्यास्था का मतलब क्या होता है? प्रत्यास्था का मतलब होता है कि किसी वस्तु को जब हमने खींचा और छोड़ने पर पुनः वो क्या हो जाए, अपनी जगह पर आ जाए। तो जनरली आपको याद रखना है कि ऐसे गुणधर्म को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रत्यास्था, इलास्टिसिटी पर निर्भर। ये चीज आपको याद रखना है। इसके अलावा फिर इसका उदाहरण आप दे सकते हैं तीसरे पॉइंट में कि यांत्रिक तरंग का उदाहरण कौन सा है। तो यांत्रिक तरंग के उदाहरण की हम लोग बात करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट उदाहरण सबसे पहले आप लिखेंगे कौन सी तरंग है आपकी, ध्वनि तरंग। तो ध्वनि तरंग जो है वो कौन सी तरंग है आपकी, यांत्रिक तरंग है। रस्सी में उत्पन्न तरंग या जल में तरंग, जल में उत्पन्न तरंग कौन सी तरंग है, तो आपको याद रखना है कौन सी है, यांत्रिक। और यांत्रिक तरंगों में दो प्रकार भी आप लिख सकते हैं, एक अनुप्रस्थ और एक अनुदैर्ध्य। ठीक है, तो ये तीन कॉन्क्रीट पॉइंट आपको लिखने की आवश्यकता है। जब भी कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, यांत्रिक तरंग वाला प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। ठीक, आगे की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। कौन सी तरंग है आपका, विद्युत चुंबकीय तरंग। विद्युत चुंबकीय तरंग की अगर मैं बात करूँगा तो विद्युत चुंबकीय तरंग में सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न होती है। मैंने आपको बताया भी था कि ये तरंग केवल और केवल आपके विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन के कारण और चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होती है। तो इसमें आप क्या लिखेंगे? सिंपल, पहली लाइन क्या लिखेंगे? परिवर्ती विद्युत क्षेत्र, परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और परिवर्ती परिवर्ती चुंबकीय, परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के कारण उत्पन्न। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि जब भी हमें विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करनी है, ठीक है, उसको फ्लो भेजना है, गमन करवाना है, तो ये चीज आपको याद रखना है। क्या ये गमन कर सकती है आपका? निर्वात में गमन कर सकती है? हाँ, तो हम बोलेंगे कि कौन सी तरंग है आपकी? अयांत्रिक। अयांत्रिक तरंग के साथ आपको याद रखना है कि ये वाली जो तरंग है ये अनुप्रस्थ तरंग भी होती है। अयांत्रिक अनुप्रस्थ तरंग है। अनुप्रस्थ तरंग क्यों होती है? तो अनुप्रस्थ तरंग आपको याद रखना है कि विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र और तरंग संचरण क्या होते हैं? परस्पर लंबवत होते हैं। तो यहां पर आप नोट कर सकते हैं, अनुप्रस्थ तरंग के बाद ब्रैकेट में आप लिख सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र कॉमा चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, कॉमा तरंग परस्पर लंबवत, ये 90 डिग्री पर, ठीक। उसके बाद आप देखेंगे तो तीसरा पॉइंट क्या लिख सकते हैं, तो इसकी चाल लिख सकते हैं। तो इसकी जो चाल होती है वो प्रकाश की चाल के बराबर होती है। कितनी होती है? तो तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। बस इतनी चीजें आपको याद रखनी है किसके बारे में? विद्युत चुंबकीय तरंग के बारे में। तो ये विद्युत चुंबकीय तरंग अगर 3 मार्कर में आता है तो आपको इस तरह से सॉल्व करना है। आगे बढ़ेंगे, आगे क्या है आपका? एक तरंग जिसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज है, इसका आवर्तकाल बताइए। देखो ये न्यूमेरिकल वाला प्रश्न है, मैं आपको बता देता हूं कि आवृत्ति और आवर्तकाल में संबंध जो होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आवर्तकाल अगर टी है तो यहाँ पर आवृत्ति वन अपॉन एफ के बराबर होगा। बस ये पूछा है, तो आपसे टी पूछा है ना, और टी क्या होता है? वन अपॉन एफ होता है। तो कुछ नहीं करना है हमको, एफ की जगह 20 हर्ट्ज लिख देना है। लिखने के बाद जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो जब एक में इसका भाग लगाएंगे तो कितनी बार जाएगा, तो आपको याद रखना है कि ये जो भाग जाएगा वो आई थिंक 0.5, इसको भाग लगा के ही देख लेते हैं हम अच्छे से। तो एक बटे बीस भी आप लिख सकते हैं, सेकंड में आएगा, ये ध्यान रखना। आर्ट और कॉमर्स वाले ज्यादा भाग लगाने के चक्कर में ना पड़े, मैथमेटिक्स वाले लगा सकते हैं, आर्ट और कॉमर्स वाले हो सकता है कि गलती कर दें। तो मुझे, मैं ये बोल रहा हूं कि अगर ये आंसर आया है तो इसी को हर्ट्ज में लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप भाग लगाना चाहते हैं तो वहां पर आप इजीली बहुत तरीके से भाग लगाने का प्रयास यहां पर करेंगे। पॉइंट लगाया जीरो, ठीक है, जीरो बढ़ाया जीरो, कितना हो जाएगा? 0.05। तो यहां पर इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 0.05 सेकेंड। तो अगर किसी तरंग की आवृत्ति 20 हर्ट्ज है तो उसका आवर्तकाल आपको याद रखना है कितना होगा?
जीरो फाइव सेकेंड होगा। आवर्तकाल की यूनिट हमेशा सेकंड में होती है। अगर आप इसका आंसर ये लिखना चाहते हैं वन अपॉइंट ट्वेंटी सेकेंड, तो ये भी अपने आप में क्या है, सही है। ये चीज आपको याद रखना है। तो अगर ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है तो ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक। चलिए लास्ट में आपकी एक तरंग और है जिसका नाम है प्रगामी तरंग। तो प्रगामी तरंग तो सर आपने पढ़ा है ही नहीं। प्रगामी तरंग का मतलब होता है कि बेतरंगें जो एक निश्चित वेग से आगे की ओर बढ़ती हैं, बेतरंगें क्या कहलाती हैं, प्रगामी तरंगें। क्या प्रकाश तरंग एक प्रगामी तरंग है? बिल्कुल है। क्या ध्वनि तरंग एक प्रगामी तरंग है? बिल्कुल है। क्या विद्युत चुंबकीय तरंग एक प्रगामी तरंग है? बिल्कुल है। जल में जो उत्पन्न तरंग होती है वो आप देखेंगे कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक एक निश्चित वेग से गमन करती है, क्या वो प्रगामी वेग तरंग है? तो आपको याद रखना है यस, वो प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव वेग है, प्रगामी तरंग है। तो आपको याद रखना है वे तरंग हैं, वे तरंग हैं जो माध्यम में एक निश्चित वेग से, जो माध्यम में एक निश्चित वेग से गमन करती हैं, जो माध्यम में एक निश्चित वेग से क्या करती हैं, गमन करती हैं। अगर गमन करेंगी तो इनकी चाल किस पर निर्भर करेगी? तो आपको याद रखना है कि इनकी चाल माध्यम की प्रकृति पर, इनकी चाल माध्यम की प्रकृति पर निर्भर करती है। ये चीज आपको याद रखना है। ये उत्पन्न कैसी होती हैं? कोई भी तरंगों की हम लोग बात करेंगे तो माध्यम के कणों में विक्षोभ के कारण उत्पन्न होती हैं। तो तीसरा पॉइंट आप क्या लिखेंगे? तीसरा पॉइंट आप लिखेंगे माध्यम के कणों में, कणों में कंपन के कारण उत्पन्न, के कारण उत्पन्न। तो ये चीज आप यहां लिखेंगे और इसके साथ में क्या लिखेंगे, एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं। ध्वनि तरंग, इसका एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं। कौन सी तरंग है आपका, क्या प्रोग्रेसिव वेग है? बिल्कुल वेग। प्रकाश तरंग क्या प्रोग्रेसिव वेव है? बिल्कुल आपका। जल में उत्पन्न तरंग, जल में उत्पन्न तरंग, तो ये क्या प्रोग्रेसिव वेग है? तो बिल्कुल सही है। तो आपको याद रखना है कि यहां प्रगामी तरंग का मतलब वही है जो तरंगें हमने पढ़ी। अप्रगामी का मतलब क्या होता है? अप्रगामी का मतलब होता है कि एक तरंग इधर से आ रही है, एक तरंग इधर से आ रही है, दोनों जब एक दूसरे को क्रॉस करती हैं तो हमें ना तो ये लगता है कि ये तरंग इधर जा रही है, ना लगता है ये तरंग इधर जा रही है, ऐसा लगता है कि दोनों स्थिर प्रतीत हो रही हैं, लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं होता है। ऐसी तरंगों को हम लोग क्या बोलते हैं आपका अप्रगामी तरंग बोलते हैं। तो ये लोग, ये टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे बिल्कुल क्लास में बहुत अच्छे से। तो आपको याद रखना है कि 3 मार्कर में ये तरंग वाले जितने भी प्रकार हैं, अगर ये आते हैं तो इनको आपको इस तरह से सॉल्व करना है, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, बाकी फिर हम लोग नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। नमस्कार, thank you, thank you very much.